नमस्कार दोस्तों, मैं बॉय परियार स्वागत करता हूं आप सभी का R.S.P CLASSES में। और आज हम पढ़ेंगे class 12th जीव विज्ञान और उनमें पढ़ना है हमको महत्वपूर्ण अंतर। तो इनमें परीक्षा की दृष्टि से आने वाले महत्वपूर्ण अंतर हैं, उनमें है स्वपरागण और परपरागण में अंतर। तो स्वपरागण Self pollination और परपरागण यानी cross pollination. तो स्वपरागण क्या होता है कि स्वपरागण एक ही पुष्प के नर व मादा जननांगों के मध्य अथवा उसी पौधे के दो पुष्पों में होता है। तो ऐसे परागण को क्या कहते हैं? स्वपरागण कहते हैं। जब एक ही पौधा हो, जब एक ही पौधा हो और उसमें क्या हो, एक फ्लावर हो और उसी में क्या हो, एक नर और मादा जननांग यदि एक ही फ्लावर में हो तो उनमें होने वाला परागण कैसा होगा? स्वपरागण। और यदि परपरागण कैसा होता है कि परपरागण एक ही जाति के अलग-अलग पौधों के पुष्पों में होता है। परपरागण एक ही जाति के दो पुष्प होंगे या दो पौधे होंगे, उनके पुष्पों के बीच होने वाला परागण कैसा होगा? परपरागण। दूसरा पॉइंट है स्वपरागण में बाह्य परागण साधनों की आवश्यकता नहीं होती। यदि एक ही फ्लावर के अंदर नर व मादा जननांग दोनों उपस्थित हैं तो उनमें किसी भी बाहरी एजेंट की या साधनों की आवश्यकता नहीं होती, जबकि परपरागण कराने के लिए जैविक और अजैविक साधनों की आवश्यकता होती है। इसकी जैविक व अजैविक, बायोटिक एंड अबायोटिक। जैविक में कौन आएगा? जैसे पशु पक्षी हैं, कीट हैं और कई तरह के एनिमल्स जो परागण की क्रिया करवाते हैं, वो किसमें आते हैं? वो आते हैं जैविक कारक में। और अजैविक में वायु और जल। वायु और जल किसमें आते हैं? अजैविक कारक में, अबायोटिक फैक्टर में आते हैं। तो परपरागण के लिए जैविक व अजैविक साधनों की आवश्यकता होती है। और स्वपरागण जो पुष्प होता है ना, वह उभयलिंगी पुष्प होता है और इसके लिए द्विलिंगी पौधों का होना आवश्यक होता है। तो स्वपरागण उन पुष्पों में होता है जो पुष्प उभयलिंगी होते हैं, और जो पुष्प यानी जिन पौधों के पास क्या होता है उभयलिंगी पुष्प होते हैं, वो क्या है, द्विलिंगी पौधे होते हैं। अब जो परपरागण है, इसके लिए पुष्प का उभयलिंगी होना या पौधे का द्विलिंगी होना आवश्यक नहीं होता। तो परपरागण के लिए पुष्प का उभयलिंगी होना इतना आवश्यक नहीं होता।
और जो स्वपरागण है, स्वपरागण के में क्या होता है कि परागकण कम मात्रा में बनते हैं। स्वपरागण के दौरान परागकण कम मात्रा में बनते हैं। क्यों? क्योंकि इनको बाहर ट्रेवल नहीं करना पड़ता। यदि परपरागण होता तो परपरागण होगा यदि तो क्या होगा? परपरागण में तो परागकण बनेंगे, वो किसी ना किसी एजेंट के या तो जैविक या अजैविक एजेंट के कारण एक पुष्प से दूसरे पुष्प पे जाएँगे तो उसमें परागकणों की हानि अधिक होती है। इसलिए परपरागण में तो परागकण अधिक मात्रा में बनते हैं, जबकि स्वपरागण में परागकण कम मात्रा में बनते हैं। स्वपरागण के लिए पुष्पों का रंगीन, चमकदार और बड़ा और आकर्षण होना आवश्यक नहीं है। क्यों आवश्यक नहीं है? क्योंकि इनको कीटों को या फिर जो एजेंट हैं उनको अट्रैक्ट करने की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि ये एक ही पुष्प के अंदर होते हैं। और परपरागण के लिए पुष्पों का रंगीन चमकदार, बड़ा और होना आवश्यक होता है। तो परपरागण पुष्प कैसे होते हैं? रंगीन होते हैं। कैसे होते हैं? रंगीन होते हैं, चमकदार होते हैं और बड़े होते हैं। तो परपरागण के लिए आवश्यक है। तो अब बात करते हैं हम दूसरा अंतर है जो है मानव जन्म जनन से। तो इसमें अंतर हमको डिसाइड करना है रज चक्र या मद चक्र में अंतर। रज चक्र menstrual cycle और मद चक्र ऑस्ट्रस साइकिल में अंतर को डिफाइन करना है। तो मद चक्र क्या होता है कि मद चक्र यानी menstrual cycle प्राइमेट स्तनियों में पाया जाता है और प्राइमेट स्तनियों में भी किसमें? प्राइमेट स्तनियों की मादाओं में पाया जाता है, जैसे मनुष्य है, कपि है इत्यादि। ये जो प्राइमेट गण के होते हैं उनमें क्या होता है? menstrual cycle या रजो चक्र पाया जाता है। इसे आर्तव चक्र भी कहते हैं। क्या कहते हैं? आर्तव चक्र, आर्तव चक्र। और जो estrous cycle है या मद चक्र है, ये प्राइमेट स्तनियों के अतिरिक्त, प्राइमेट स्तनियों के अतिरिक्त अन्य स्तनियाँ होते हैं उनमें मिलता है, जैसे कुत्ता, बिल्ली इत्यादि। और मद चक्र में क्या होता है? मद चक्र के अंतिम दिनों में रक्तस्राव होता है, जबकि मद चक्र में रक्तस्राव नहीं होता। और रज चक्र में रज चक्र के दौरान मादा में लैंगिक इच्छा नहीं होती। जो menstrual cycle के दौरान लैंगिक उत्तेजना मादाओं में नहीं होती, जबकि मद चक्र के दौरान मादाओं में लैंगिक उत्तेजना में वृद्धि होती है। क्या होता है? लैंगिक उत्तेजना में वृद्धि होती है। और रज चक्र यानी menstrual cycle में रक्तस्राव के साथ टूटी हुई एंडोमेट्रियम, जो गर्भाशय की परत है, आंतरिक परत, वो बाहर आ जाती है, जबकि मध्य चक्र के दौरान टूटी हुई एंडोमेट्रियम शरीर में ही पुनः स्थापित या अवशोषित हो जाती है। तो रज चक्र menstrual cycle किसमें चलता है? प्राइमेट स्तनियों में, और मध्य चक्र नॉन प्राइमेट में चलता है। मध्य चक्र में रक्तस्राव होता है, तो रज चक्र में मध्य रक्तस्राव होता है, जबकि मध्य चक्र में रक्तस्राव नहीं होता। और रज चक्र में यानी menstrual cycle के दौरान लैंगिक इच्छा उत्पन्न नहीं होती, जबकि मध्य चक्र में लैंगिक उत्तेजना में वृद्धि होती है। रक्तस्राव के साथ टूटी हुई एंडोमेट्रियम बाहर आती है और मध्य चक्र में टूटी हुई एंडोमेट्रियम शरीर में पुनः ही क्या हो जाती है? अवशोषित हो जाती है। जो अब अंतर है वो है saheli.